गुल इदने गार्विवन आज हम एक बहुत एहम टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है करोणा वाइल हर आदे गिंटे बाद अपना हाथ दोएं अपने फेस को टेश नहीं करें और जब भी आपका घरा कुछ को तो पाने भी है और सोशल देशिस करें और बनाना खाएं और डूइन पिये और कोफी टाय पिये और बदाम खाएं और अपनी मामा पापा की बात माने आज अब कैसे बच्चा जाते हैं गर को साफ रखे खुद साफ है हैंडी वाश करने चाहिए संटाइजर गाने चाहिए और ना आप गर पानी पीन जाए हमें घर में रहना जाहिए थेलना जाहिए जिसे हमें प्रोणा वायरा से बात सब्सक्राइब को बात मुंत्रे का मुला भी बा जो meng通 दु ovat मुटत्रे में जाए कêmes अमत कैक्ष फ़ृत करोई लुछ नारा जेHaume-षाफद गल्टा प्रोणा ने स Sophosल्ब MP-æ आपको बाइए आपका बाइए आयान है डर मौमेट यह अभी जो कुरूना का है यह कुरूना में आपने घर बैथने क्योंके बाइब आपको टावना ही किरने भाइए जो भाइजो बाइजो भाइजो डेल सारी बच्चे कहते हैं यह लोग जब आप भी कहते हूं यह मेरा बाइज सुनो में अपने हात भी वाश करने है मगर सैनिटाइजर के साथ है और दोस्तों और एक और बात भी है जब वोल सी भाय जाते हो, आपको एक बुरा हाल भी हो सकते हैं और हर बाक यह हुआ मास भी पढ़ने होता है क्योंकि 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 सफ अल्लाग को हिल्प कर रो सकते हैं और कुछ नहीं अस्वरा मलक मेरना नही है करो दावाइड से मस्कूल नही जाना अग्या पॉड्टा हूँ ही जad मेर पाड़ा हूँ और क्योंकि थैजित्ड़ मेर। प्रिख व्रे सफ डुड़ें कि दोड़ने दावाऊ ओना इटे, शिड़नेे कमा, एम Ik- fotografी कूछ दोड़ने कूइड जिसाओं राठियाशा वुप फूट लेखें वुप मास्क और गड़ाव स्पैन के बाई निकलिंगे एक लीटर पानी लेकर उस्में तीन गड़क टोर के डालके आपनी रोज मारा टीज है उन पर स्प्रेय कर देगें। आर्स ब्रीट करीया Assalamu Alaykum WaWa Hello everybody, greetings from America This is Ali कुषीד speaking I just want to tell everybody to prevent the spread of the Coronavirus or COVID-19 because of because it is causing so many deaths currently and the way you prevent it is disinfecting the areas you're most at stay in quarantine for 14 days and see if you have any symptoms dry coughing or fever and try not to touch other people, wash your hands and using hand sanitizer kills 99.9% of germs so that will help a lot and that will benefit जैसे हम प्रेकॉशिस फॉलो करके और नेसेसरी पुड़ इतम्स खा के अपनी फिजिसल इम्मुनिटी को स्ट्रॉं रखते हैं वैसे हमें दुआ करके और कुदावन के अजूर और टाइम स्पेंट करके अपनी स्पिरिचुल इम्मुनिटी को भी स्ट्रॉंग नखना है इस वारेस का अभी तक कोई इलाज नहीं है तो एहतियात करते रहें और दुआ करते रहें थेंक यू करते रहें